कितने नंबर का है? 20 का। ये दोनों के दोनों चैप्टर हम कर चुके हैं 20 नंबर का। तो चलिए एक बार मार्किंग स्कीम भी समझ लेते हैं कि सेमेस्टर पाँच और MANAGEMENT ACCOUNT को किस तरीके से पढ़ना है और कैसे कैसे करना है। जो बच्चे नए हैं उनको भी बेनिफिट मिल जाएगा। देखिए आपके पाँच यूनिट तो आपको पता ही, जितने भी आपके सब्जेक्ट है सारे के सारे सब्जेक्ट पाँच यूनिट में ही डिवाइडेड है। तो पहला यूनिट जो है हमारा that is हमारा कौन सा इंट्रोडक्शन, जो कि हमारे दस नंबर का आएगा। तो ये वाला जो होगा हमारा थ्योरी का, जिसको आपको कहाँ से पढ़ना है आप टेन ईयर से बड़े इजीली से पढ़ सकते हो थ्योरी वाले सेक्शन को, और यूनिट नंबर वन वहां से कर सकते हो। दूसरा यूनिट है हमारा budgetary control and standard costing. ये अपने आप में बड़े बड़े चैप्टर हैं। बजटरी कंट्रोल हमारा पूरा हो चुका है, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग मैंने अभी शुरू नहीं कराया है। तो ये कितने ये नंबर का यूनिट है, चालीस का। तो मान के चलो बीस और बीस का हो सकता है, और मे बी पंद्रह और पच्चीस का भी हो सकता है। तो कैसे भी वो मार्क्स को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो ये था हमारा सेकेंड यूनिट, इसमें से हमारा ये वाला हो चुका है डन। मार्जिनल कॉस्टिंग एब्जॉर्प्शन कितने नंबर का है, बीस का। ये दोनों के दोनों चैप्टर हम कर चुके हैं बीस नंबर का। अब मार्जिनल एब्जॉर्प्शन अभी खत्म कर लिया, और पीवीआर वाला जो क्वेश्चन था वो है। रेलेवेंट कॉस्टिंग आपका दस नंबर का है। रेलेवेंट कॉस्टिंग अगर मैं दस नंबर की बात करूं तो एक दिन आधे घंटे का चैप्टर है टोटल मिला के। ये आपके बुक में देखेंगे सेवन चैप्टर होगा, सेवन या एट जो भी पड़ता है आपको सेवन ही होगा वैसे। टोटल देखा जाए तो एक दो तीन चार पांच छह सात, सातवां चैप्टर होगा, और इसके अंदर दो या तीन क्वेश्चन ही है जिसको करना है, बाकी थ्योरी इसमें से पूछे जाने के चांसेस होते हैं। इसके बाद डिसीजन मेकिंग है, इसके अंदर थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो हम देखें तो हमने क्या क्या नहीं करा इस, और रेलेवेंट कॉस्टिंग आपको मैंने रिकॉर्ड करके डाल दूंगा मैं, उससे कर लीजिएगा। इसके अंदर मच मोर टाइम देने का कोई बेनिफिट नहीं है। तो मैं अगर मैं बात करूं सर, तो बात करते हैं सर डिसीजन मेकिंग। हमारे दो चैप्टर मोस्ट प्रोबेबिलिटी पेंडिंग है यहाँ पे, एक है डिसीजन मेकिंग और एक कौन सा रह गया हमारा स्टैंडर्ड कॉस्टिंग। दो चैप्टर के बाद हमारा सिलेबस पूरा का पूरा खत्म हो जाएगा। लेकिन ये दोनों चैप्टर में अगर कंपैरिजन करें तो सर स्टैंडर्ड कॉस्टिंग बड़ा है और उससे छोटा कौन सा है हमारा डिसीजन मेकिंग है। तो इस हिसाब से तैयारी करना है आपको। अभी जो बच्चा नया है सबसे पहले वो कौन सा चैप्टर स्टार्ट करे, मैं हर बार बोलता हूं सबसे पहले आप पीवीआर स्टार्ट करिए। नंबर दो पे कौन सा स्टार्ट कर सकते हो, एब्जॉर्प्शन कर सकते हो। आपने देखा होगा एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग आसान है। नंबर तीन पे आप बजटरी करिए। नंबर चार पे बजटरी कर लिया आपने अगर, तो फिर रेलेवेंट कॉस्टिंग कर लीजिए।
नंबर पांच पे आपके ऊपर टोटल डिपेंड करता है कि आप स्टैंडर्ड कॉस्टिंग करना चाहते हैं या डिसीजन मेकिंग। दोनों यूनिक चैप्टर, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग का पीछे से कोई ज्यादा लेना देना नहीं है। हाँ, डिसीजन मेकिंग जो है वो सारे चैप्टर के अंदर आ जाएगा, इसके अंदर भी आएगा, इसमें भी आएगा, इसमें भी आएगा, इसमें भी आएगा। तो हम नेक्स्ट क्लास में होगा तो डिसीजन मेकिंग ही कर लेंगे। कम समय बचा है, आप डेली डेली टाइम दें। इनकम टैक्स भी आपके पास ये भी है। इनकम टैक्स का जैसे कि आपका रेगुलर क्लास मैंने बोला है, कल भी मैं सुबह एक वीडियो रिकॉर्ड करूंगा, आगे का सेक्शन करा दूंगा। मैंने डिसाइड किया है कि जो सैलरी वाला पार्ट है, बच्चे बोर हो रहे हैं कि भैया सैलरी का बहुत लंबा चल रहा है, हमारा इतने सारे कॉन्सेप्ट हैं, तो उस वाले कॉन्सेप्ट में मैं क्या करने जा रहा हूँ कि सैलरी वाले हिस्से को मैं रिकॉर्ड करके सुबह सुबह डाल रहा हूँ और दूसरा चैप्टर मैं स्टार्ट कर दूंगा, that is capital gain, जो कि मोस्ट प्रोबेबिलिटी है आपका थर्सडे को या वेडनेसडे को मैं कैपिटल गेन आपका स्टार्ट कर दूंगा चैप्टर सीधा का सीधा। तो जो बच्चे नए हैं वो नए बच्चे आ सकते हैं ज्वाइन करके और इजीली उस चैप्टर को कंप्लीट कर सकते हैं, और जो बच्चे पुराने हैं वो तो कंटिन्यू में चलेंगे ही चलेंगे। तो ये था हमारा MANAGEMENT ACCOUNT का, ठीक है। इनकम टैक्स का मैंने बताया है, अगर आपने पीछे देखा होगा इनकम टैक्स के अंदर अपडेट के साथ बताया कि कौन कौन से चैप्टर पढ़ना चाहिए। निहाल मैंने बता दिया है ये चीजें।